डिस्क्लेमर यह वीडियो एक सटायर है और इसे सटायर की तरह ही लें लोग हैं जो पैदा सुनील के घर में होते हैं पर अशो को पापा केखते हैं यह वो लोग हैं जो डॉनल्ड टरम्प के लिए लिखते हैं आवे वो तेरा था भी नहीं तेरा रामनाथ को भी था यह वो लोग है जो हर वर्ल्ल कप में केहते हैं This time it's coming home और आज भी लाई क्या भाई चान्दी चौक में आरा है क्या वल्लकप नफरत के बाजार में महबबत की दुकान खोल रहा हूं मैं आज के लाटे को भी लीटर में तोल रहा हूं आजनिय रहाल गांदी जी ने चीन को बूस्ट देते हुए भुला जो हमारे जवानों को पीत रहे हैं तेरी मान देख के आई थी या तिरा अबढ़ मैं ने कुछ निए भॉला है ऐकाश वानिये मुझे न ही मता किशने बुला अभभाई इस सब ने अपने अपने तरीके से रियाचिन दिया इनका एक चरित्र पुरा देश इसी रूप में देखता है हम यह भी जानते हैं कि चीनी दूतावास ने राजीव गांधी फांडेशन को किस तरीके से आर्थिक मदद और फंडिक दिया शायद यही कारण है कि राहुल दांधी बार-बार चीनी भाषा और पाकिस्तान की भाषा गोई मनोज मुंतशिर साब ने भी रेक्शन दिया और हमें उस वक्त दुख होता है जब एक नहायत गयर जिम्मदार राजनेता इस देश का यह कहता है कि हमारे सैनिक चाइनीज सैनिकों से पिट गए इतनी शर्मनाद भाषा का प्रियोग किया जाता है कैसे करता है कोई पिट गए हमारे सैनिक पिट गए लेकिन मैं क्या दोश दूँ मनोज मुंतिशर के इस बयान पर बवाल कट गया अब बैदेश के जवानों को जो अपना बलिदान देते हैं उनके बारे में कुछ भी वकना दिवालियापन नहीं है परंतु राहुल गांधी सुनिया गांधी के बारे में इत्तू सबकना मनोज मुंतिशर का बयान अत्यत दुराग्रह पूर्ण है राजनीती से प्रेरेत है और उनके दिमाग दिवालियापन को दश्याता है तो इसी बात पर एक शेर याद आया है रूप सुहाना लगता है चांद पुराना लगता है दुनिया करती है पीछे से पर ये तो मुसे बोलता है अबे ये कैसा शेर इसमें तो राइमी नहीं हुआ मान में तो हुआ भारतिय सेना के इस्टन कमांड ने देश को बताया कि नहीं अरुनाचल का कोई भी हिस्सा चीन ने कैप्चर नहीं किया है वहाँ के लोकल लोगों ने भी बताया कि नहीं चीन तो पिट रहा था भारतिया आर्मी ने चीन को पेला है वहाँ कि पुरानी वीडियो थी वह वाइरल हो गई पर वीडियो यदी पुरानी भी है तो उसमें भी सीधे रूप से समझ में आ रहा है के सीनी कितने पीटे गए थे पर राहूल गांदी जी को कौन समझाए और उनको तो कुछ अलग ही लगता है देश में बहुत ज़रे लोगों द्वारा इस प्रकार के अनेको कॉमेंट्स दिये गए हैं जो कि भारतिय सिना के विरुध हैं परन्तु चीन से कुछ अलग ही लगाव रहा है भारत के इस एक पक्ष को और उपे करम अपनों पे सितम करने वाले ये पक्ष कोरोना की वैक्सीन से लेकर भारत चीन की लड़ाई तक मोबाईल से लेकर चड़ी तक सब चाइना सब चाइना सब चाइना सब चाइना करते रहते हैं तो आज इसी पर बात करते हैं तो वोग शो में गौर से देखो इस चेरे को इस बाइजाव का नाम है एंडी मुखर जी ये ब्लूमबर्ग के राइटर है इसकी एक स्पेशालिटी है ये जिस चीज पर आर्टिकल लिख दे भगवान कुछ ऐसा कर देते हैं कि जो इसने लिखा है एक साल के अंदर अंदर ठीक उसका उल्टा हो जाता है मतलब भाई ने लिख दिया कि बांगलादेश की इकनौमी इतनी तगडी चल रही है इतनी तगडी चल रही है कि अब भारत उसके सामने टिकाई नहीं पाएगा और इसके आर्टिकल लिखने के बाद बाकियों ने भी इसी प्रकार के आर्टिकल लिखने शुरू आप दुकान बांगलादेश में ही खोल लेता हूं, भारत तो बिक चाहेगा। एंडी भीया ने अपना काम कर दिया था, पर एंडी भीया के आर्टिकल के कुछ ही महीनों बाद बांगलादेश IMF के पास गया, और बुला, देखो हमारे देश बेल आउट की स्थिती में है, प्लीज हमें थोड़ा सा लोन वोन देदो, फिर IMF ने साड़े चार बिलियन डॉलर दिये और उस देश को बेल आउट होने से बचाया, और ये भाई साब कह रहे थे, कि ये देश इंडिया को पीछे चोड़ने वाला है, तो इस बात पी एक शेर याद आया है, अनिल कपूर की एक फिल्म थी, नाम था उसका तेजाब, अनिल कपूर की एक फिल्म थी, नाम था उसका तेजाब, एंडि भाईया के आर्टिकलों पे कर दो सब के सब, लाइक, अबे ये कैसा शेर है, इसमें तो राइमी न चिंस 뭘 से लेने के लिए लिए ना विलूमबर्ग में ये अटिक रिखायँ और इसके बाद एंडि भी फिर भाई ने दूसरा आर्टिकल लिखा, इस बार बिजनस स्टेंडर्ड में लिखा, भारत की वैक्सिन पॉलिसी फेल हो चुकी है, आप भारत को चीन से वैक्सिन खरीद लेनी चाहिए, भारत के बसकी कुछ भी नहीं है, अब भारत में तो यह सब कुछ हो रहा था, तो बा दवायर ने बताया, कितना बड़ा अनर्थ कर रही है भारत की सरकार, चीन से वैक्सिन ना लेके, साउस चाइना मॉर्निंग पोस्ट में अगनी घोश, इन्होंने मेडम ने लिखा, मोधी को अब अपना प्राइड ना सटक जाना चाहिए, और चीन से कोरोना वैक्सिन ले ऐसे में कुइंट भी कहां पीछे रहने वाला था, भाई साउस पूरा मॉमेंटम बनाया गया कि देखो देखो इस अत्याचारी फासिस्ट को, चीन से वैक्सिन नहीं खरीद रहा है, और भाई साब, इस कैड़े आदमी ने फिर भी नहीं खरीदी, इस पे एक शेर याद आ मान मैं तो हुआ, तो भाई अब इन अजब प्राणियों ने अलग लेवल का गेम शुरू कर दिया, टाइमस ओफ इंडिया की इंदरानी बाक्ची बोस्ट करने लग गई, देखो, चीन ने 20 मिलियन वैक्सिन एक दिन में लगा दी, सबा नकवी ने कहा, कि चीन ने 20 मिलियन वैक्सिन लगा दी है, एक दिन में, इसे टाइजेस्ट कर लो, नहीं बेहन, हम का डाइजेस्ट कर बारे हैं, हम तो पीची सोरिया हमारे तो है, हमारे तो खटी डकार आ रही है, तेरो हाजमा बढ़िया है, हॉस्पिटल में थोड़ी पैदा हुई, तो तो हाजमुला इंडी में निकली, वार ने रैपर खुला, और यहां तरह है, यू तो सबाय है, कॉंग्रेस ने भारत पे विश्व गुरु वाला तंज कसना शुरू कर दिया, देखो, चीन 15 मिलियन वैक्सिन एक दिन में, प्रमिनिस पार्टी ओफ इंडिया, मार्क्सिस्त ने चीन को एक बढ़िया सा इंफोग्राफिक बना के प्रेज किया, और कहा, कॉंग्रेचिलेशन्स चाहिना, तुमने 200 मिलियन वैक्सिन लगा दी, वाल, पर भाई सब उसी दिन भारत ने एक दिन में एक करोड वैक्सिन लगाई थी, भारत को कोई कॉंग्रेचिलेशन्स नहीं इन लोग चीन के 20 मिलियन को दिखा कर कह रही थी, सीखा, कच सीखा, इस से सीखा, कच ता सीखा, फिर चीन में COVID आउट ब्रेक होगया, तो कह रही है, चीन से क्या सीखना, चीन से और क्या एकस्पेक्ट कर सकते हो, इनके पास तो ना नीती है, ना वैक्सिन, कैसे कल लेती हो मैंड़ म मेरी तो आखों के सामने भाई साब डेजा वू हो गया था मैंने का अरे स्वारा भासकर बनना चाह रही है मैं तर्सम खांके कह रही हूं मैं बहुत काफी जगा घूमी हूं लेकिन लंडन न्यू यॉयॉर्क इस्तानबुल पारिस सब फेल है लहूर के सामने और वाइच्छ पाकिस्तान इस एक फेलिंग स्टेट यह मैं कुछ वैसा है जैसे आपके पिताजी आपको खूब कूट दें मार मार के बैल्ट है बैल्ट क्यूंकि आपके 57 परसेंट आये और शर्माजी की बेटी के 97 परसेंट फिर दो महीने बाद पता चलता है कि शर्माजी की लड़की तो भाग गई आपके पिताजी सबको कह रहे हैं उस लड़की के चाल चलन फेले से ही सही नहीं थे मैंने तो अपने टिल्लू को कभी उसके इंफ्लेंस में आने ही नहीं दिया और आप पापा को ऐसे देख रहा हो अरे पापा क्या बोल लाए हो इसको बारी की से समझने के लिए हम चलते हैं अपने ने गैस के पास जो एक ऐसी परसनालिटी है चरहे दक को दें लगताया है यह भी परसनालिटी है जाने नियमें लगता है अडानी ने टीवी चैनल इसलिए वरीद आैं कि इन्ने रास्ते से अटाना था जिन्हें लगता है कि भैंस इसले दूद्स देती है तकि वब स्काशी कंशी के रास्ते से प्लानि इंहें सलमक रिफ बानिंग पारे यह planning है मैंने पूछा किस की बारिश की तो बोला नहीं बारिश की नहीं मोधी की मोधी ने बारिश कराई आप कीचड होगी कीचड से फिर मैं फिसल जाओंगा मुझे रास्ते साथ आने के लिए बारिश कराई गई तो स्वाधत करिए किल्विश कुमार का तो किल्विश जी चीन में दूसरी बार कोरन आव इसपोर्ट हो चुका है अब पूरे विश्व में संकरवन फैलने का पूरा पूरा खत्रा है आपका क्या कहना है इस पे ये सब साजिस है मेरे आगे कैसे गौतम के पिता को कहा गया कि तुम गौतम की माता से विवा करो ताकि गौतम को अमीर बनाया ही इसलिए गया कि वो मुझे हेंडी टीवी से निकाल सके मतलब आपके अगेंस्ट प्लैनिंग मोधी जी ने तब कर दी थी जब वो चाय बेच रहे थे उससे भी पहले से मोधी जी के माता पिता को मिलवाया ही इसलिए गया कि वो मोधी जी को पैदा कर सके वो पी एम बन सके और मेरी जॉब खा सके अब तु पागल वागल है क्या इसका चीन के कोरोना से क्या लेना देना मुझे पता चल गया तेरे माबाप की भी साधी इसलिए कराई गई कि तू मुझे पैदा होते ही पागल बोल सके सब मेरे अगेंस्ट अरे बाई कोई अब पहले वाला जब कोरोना फटा था तो चीन बर महुत उंगलिया उठी थी पर चीन को बचाने के लिए रवीश कुमार जी ने प्राइम टाइम बना दिया था जर्मनी की चांसलर एंजेला मरकिल ने चीन की भूमिका को लेकर कुछ भी नहीं कहा है लेकिन वहां के एक अफवाबाज अखवार ने खबर छाब दी अपनी तरफ से एक फरजी बिल बना दिया कि जर्मनी को 10 लाग करोड का नुकसान हुआ है कोबिड-19 के कारण चीन इसक खबरों का कोई क्या संग्यान ले भारत में अगर ऐसी खबरें छपी हुई मिलें चीन की थियोरी को बहुत जादा बढ़ा चड़ा कर अगर बताते हुए कोई मिले तो समझेगा कि इस वक्त खबरों का अकाल है और सरकारों की जवाब दे ही पर परदा डालने के लिए चीन आधिकारिक रूप से नहीं पर अनाधिकारिक रूप से तो मान ही लिया पर फिर भी उसी वैक्सीन को चाइना में लगाते रहे और भारत में मैं मैं के महिने में 2021 में ही चीन की वैक्सीन की लॉबिंग शुरू हो गई वो जितने सारे आर्टिकल्स मैंने दिखाया थे सब कि और इसमय या उसके बाद के लिखे गए हैं, कि चीन की वेक्षिन ले लो, चीन की वेक्षिन ले लो, अब ये बताओ, बिना किसी लॉब्ईन के क्या ये पॉसिबल था, तो इस बाद पर एक शेर याद आया है, इतनी मत चाटो किसी की के मूँ का बदल जाए स्वाद तुम्हें देखकर हर कोई कहने लगे मूँ खोल आ रहा है गुलाब जामुन अभे ये कैसा शेयरे इसमें तो राई मी नहीं हुआ मन में तो हुआ जो बात 11 अपरेल को चीन के टॉप अफिशल्स ने अनाधिकरित तरीके से मान ली थी वो बात विश्व को पता लगते लगते 2022 समाप्त हो गया अब जब सब को लग रहा है कि चीन की वैक्सिन पूरे विश्व के लिए प्रॉबलम मन गई है ग्लोबली 35 लाक नए केसिज आये हैं पिछले एक सब्ता में 13 नेशन ऐसे हैं जिसमें 10 हजार से लेके 50 हजार के बीच में नए केसिज आये हैं चीन की वैक्सिन फेल हो गई तो चीन ने जीरो पोविड पॉलिसी अर्थार्थ फोज लॉकडाउन लगा दिया मार्च के मैने में 2022 में इसका विरोध करने के लिए वहां के लोगों न जिम्मी जिम्मी आजा आजा इसमें रील बनानी जुरू करती जिम्मी जिम्मी आजा आजा का अर्थ चाइना में था कि भाई चावल खतम हो गए हैं ये लॉकडाउन न डालो उसका विरोध प्रदर्शन था एक्चली उसके बाद वहाँ के लोग सड़कों पे निकल गए प्रोटेस्ट करने के लिए भाई साब इसका अर्थ समझ रहे हो आप ये हमारे जैसा नहीं कि शाहीन भाग में जब मन कि तंबू बंबू काड़ दिया इसका अर्थ है अब हमने मौत से डरना छोड़ दिया है इस बात पर एक शेर याद आया है मरना कौन चाता है पर मारने के लिए जला रखिये तुमने भट्टी मरना कौन चाता है पर मारने के लिए जला रखिये तुमने भट्टी तुम्हारी देखकर निकल गई सबकी जान अब यह कैसा शेव रहे इसमें तो राइमी नहीं हुआ मान में तो हुआ यह जो रही थी पर इतने में भारत ने अपनी वैक्षीन लॉंच कर दी इन्होंने भारत की वैक्षीन को रिडिकेल करना शुरू कर दिया पर वो जानने से पहले हम में आपको स्वागत है राहुल गांधी बोलो सरकाट डर गई लोग ने पूछो किस तै राहुल बोलो मोत है मेरी यात्रात है लोग बोले अरा बोले कहा हसे कई गंडा तक हसते रहे सुसरे चाचा दीपू की तो हसी ना रुकरी उन पे तो वाटर कैनन चलवाए गई जब जा खटमल कुछ ना रहेंग रहो फिर हमने वीडियो बनाई फिर रहेंग अब खेल समाचार मैसी की फोटो अर्जंटीना की नोटन पर छपैगी आई पील में इंग्लेंड के खिलाडी सपते महंगे बिके ये सुसरे अंग्रेज आज भी भारते लूट-लूट के खा रही है प उनको तका ही कहें चलो मैं चलूं तुम कुवाम बढ़ो मो का अब भाई एक और देश में परोसा जा रहा था चीनी वैक्सिन लेलो चीनी वैक्सिन लेलो का बवासीर और दूसरी और फेलाया जा रहा था कि भारत की वैक्सिन खराब है का विश मतलब जो वैक्सिन चीन के टॉप ओफिशल्स मान रहे हैं कि इन एफेक्टिव है और बाद में जिसके कारण पूरा बवासीर हो गया वो इन गधे के बच्चों के लिए अच्छी है और वही चाहिए इन्हें और उसके लिए ना भाई साब भारत की एक जनता नेपाल जाके उ उदर से भारत के टॉप ओफिशल्स बोल रहे हैं कि हमारी वैक्सिन एकदम बढ़िया है और उसके लिए लोग तयार नहीं थे उसके लिए वो कह रहे थे ये तो बीजेपी की वैक्सिन है ये थोड़ी लगवाएंगे हम बीजेपी का वैक्सिन ही लगा सकते हैं फिर ये टीका करन मुझे क्यों ना दिया जाए और मुफ्त में क्यों ना दिया जाए शतीश अचारे ने इतने कार्टून बनाए कि ने भारत की वैक्सिन खराब है मत लगवाना फिर थोड़ी दिन में खुच जाके लगवाली समझ में नहीं रा रहा था कार्टून कॉन है तो भाई साम ने वैक्सिन के उपर क्वेस्चन कर दिया और स्वाती चत्रवेदी ने खुला कह दिया कि भारत बायोटेक पर भरोसा ही नहीं है प्रशांद भूजण ने का कोरोना तो खुदी मर रहा है उसके लिए इतना पैसा क्यों बर्बाद कर रहे हो है ये मोधी भी नहीं कुछ इनको आता ही नहीं है इनको पड़ी ही नहीं है सागरिका को हमारी एक्सिन पर कॉन्फिटेंस नहीं था समाजवादियों को लग रहा था कि वैक्सिन से नपुनसक बन जाएंगे और हमें लगता है कि बाद में लोग कह दें कि नहीं चंसंख्या कम करने के लिए मारने तो उन्होंने कुछ संग्यान लिया होता पर क्या ही कर सकते हैं अब है 2008 में युवराज जी ये साइन करेंगे राजीव गांधी ट्रस्ट में फंड आएगा तो कुछ तो इने भी करके दिखाना होगा उपर से कॉम्मिनिस्टों का अलग है उन्होंने तो भारत चीन का यु मिनिस्टर थे केरल के तो उन्होंने भारती जवानों के लिए एक ब्लड डोनेशन केम्प लगाने की मात्र बात करी थी मात्र बात करी थी दिया नहीं था मात्र बात करी थी तो उन्हें इस बात करने के लिए ना पार्टी से और चीफ मिनिस्टर के पद से हटा दिया गया आप किरहें के भाई साब यह लोबी नहीं करते हैं, तो इसी बाद भी एक शेर याद rocks आया है, हमें क्या तुम चलाओ गाड़ी या चलाओ स्कूटर ? हमें क्या तुम चलाओ गाड़ी या चलाओ स्कूटर ? बारेस से का जारी मत करो, नहीं तो फड़ जाएंगे तुम्हारे, बाम. अबे ये कैसा शेराइस में तो राइमी नहीं हुआ? मन में तो हुआ. तो भाई, तो भाई, that's it from my side, you are watching the Vogue show, जेहिंग, जे भारेस.